एलो बच्चो आपने कितने वर्ग चैप्टर के पहले पार्ट में वर्गों को गिनकर एरिया निकालना सीखा था आज की वीडियो में इसी चैप्टर के पार्ट टू में हम परिमाप निकालना सीखेंगे बच्चो मेरे पास ये एक ग्रीटिंग कार्ड है मुझे इसके चारो कोनों पर इस तरह से लेस लगानी है तो मुझे ये पता होना चाहिए कि इस कार्ड के चारो तरफ की लंबाई कितनी है जितनी इसकी लंबाई होगी उतनी ही लंबाई की हम लेस लेंगे बच्चो किसी भी समतल आ करते के चारो ओर के घेरे की कुल लंबाई को हम उसका परिमाप कहते हैं परिमाप शब्द दो सब्दों से मिलकर बना है परी जमा माप परी का अर्थ है चारो ओर माप का अर्थ है मापना अर्था चारो ओर की माप, इसे हम परिमाप या पैरिमीटर कहते हैं बच्चो आपकी बुक में पेज नमबर 45 पर मैंने एक फिगर बनाई है अब हम इस फिगर का परिमाप निकालना सिखेंगे पहले हमने इन वर्गों को गिनकर छेतरपल निकाला था हमें पता है कि हर एक वर्ग की बुजा की लंबाई एक सेंटिमीटर है अब हम इनकी बाहर की बुजाओं को गिनकर इसका परिमाप निकालेंगे जैसे इसकी बाहर की बुजाओं की संक्या एक, दो, तिन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारे, बारे, तेरे, चोदे, पंदरे, सोले सोले है अर्थात हर बुजा एक सेंटिमीटर की है और सोला भुजाओं हुई तो इसका परिमाप भी सोला सेंटिमीटर होगा बच्चो किसी भी वर्ग, आयत, अथवा त्रिभुज का परिमाप निकालने के लिए हम उसकी सभी भुजाओं का जोड करते हैं जैसे मैंने यहाँ पर कुछ आकरतिया ली है एक आयत, एक स्क्वाइर वर्ग और एक त्रिभुज अब यहाँ पर इनकी भुजाओं की माप दी गई है जैसे आयत की लंबाई 10 सेंटिमीटर, चोड़ाई 5 सेंटिमीटर तो इसका परिमाप होगा 10 जमा 10, जमा 5, जमा 5 अर्था 30 सेंटिमीटर इसी परकाल यह वर्ग है, इसकी सभी भुजाएं समान है तो एक भुजा की लंबाई 4 सेंटिमीटर है तो चारो भुजाओं की लंबाई होगी 16 सेंटिमीटर यहाँ पर एक और आकरती मैंने त्रिभुज लिया है इसमें तीनो भुजाएं अलग लग है 7 सेंटिमीटर, 6 सेंटिमीटर और 9 सेंटिमीटर इस प्रकार इस त्रिबुज का परिमाप होगा तीनों गुजाओं को जोड़कर 22 सेंटिमीटर बच्चो अब हम जानेंगे कि किसी वर्ग को दो बराबर त्रिबुज में बाटने पर अलग-अलग तरह से जोड़ने पर उनके छेत्रफल और परिमाप में क्या चेंज आता है यहाँ पर मेरे पास एक वर्ग है यह कलरफुल शीट है जो की स्क्वार शेप में है और इसकी एक साइड की लंबाई 14.5, 14.5 सेंटिमीटर है तो इस प्रकार इसकी चारो गुजाओं का परिमाप हुआ 58 सेंटिमीटर अब यदि मैं इस स्क्वार को यहाँ से बीच में से काट कर दो बराबर त्रिबुज बनाओं और उनको इस प्रकार जोड़ दूँ यह देख लिजे आप बच्चो यहाँ पर मैंने त्रिबुजों को बीच में से इस तरह से जोड़ दिया है उसी वर्गे से यह दो त्रिबुज मैंने बराबर काटे हैं अब हम इनका परिमाप देखते हैं बच्चो इनको इस प्रकार जोड़ने पर इस बुजा की लंबाई है 20.5 cm इसकी 20.5 cm और यह 39 cm यहां तक 14.5 और यहां तक भी 14.5 क्योंकि जिस वर्ग की बुजा से जिस वर्ग से मैंने इसको बनाया है उसकी एक बुजा की लंबाई 14.5 cm है तो यह भी 14.5 इदर और 14.5 इदर 29 cm होगी तो अब आप देखते हो कि इसका परिमाप 70 cm आया है जबकि जो मूल आकरती थी हमारी वर्ग उसका परिमाप 18 cm है तो आप देख रहे हो कि किसी एक ही आकरती को हम अलग-अलग तरह से जोड़ने पर अलग-अलग परिमाप पाते हैं निकि दोनों परिस्तियों में परिमाप अलग-अलग है लेकिन दोनों परिस्तियों में छेतरफल समान रहेगा बच्चों आप भी इसी तरह की कोई एक्टिविटी कर सकते हो आप किसी स्क्वायर में से दो बराबर तिर्भुज काटकर उनको अलग-अलग तरीके से जोड़कर ये पता लगाओ कि उनके छेतरफल अत्वा परिमाप में कोई परिवर्तन होता है या नहीं होता है धन्यवाद